अगर आप भी Class 10 के छात्र हैं और अपना मैट्रिक बोर्ड परीक्षा बिहार बोर्ड से 2022 में देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को ज़रा सा भी स्किप ना करें, क्योंकि हम लोग इस वीडियो में Class 10 का एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित जो सब्जेक्ट है आपका सोशल साइंस का यानी सामाजिक विज्ञान के 80 very very important objective question इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए आज का जो पहला क्वेश्चन है, जवाहर रोजगार योजना कब लागू हुआ? यानी आपको बताना है जवाहर रोजगार जो योजना है वह कब लागू हुआ था। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में जो है जवाहर रोजगार योजना लागू हुई थी। दूसरा क्वेश्चन है, काली मिट्टी उपयुक्त है, यानी काली मिट्टी जो है किस लिए उपयुक्त है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, कपास के लिए, यानी कपास के खेती के लिए जो है काली मिट्टी उपयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन। देखिए तीन नंबर क्वेश्चन है, दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है? दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, protein. Next question देखते हैं, चौथा क्वेश्चन है कि भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया? क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत सरकार जो है सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो हज़ार पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच है, भारत में कितने राष्ट्रीयकृत बैंक हैं? यानी भारत में जो है कितने राष्ट्रीयकृत बैंक है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उन्नीस। यानी भारत में जो है कितने राष्ट्रीयकृत बैंक है? तो उन्नीस बैंक जो है वह राष्ट्रीयकृत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छठा क्वेश्चन है कि भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कमल का फूल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सातवां क्वेश्चन है कि मानव पूंजी के मुख्य घटक हैं, यानी मानव पूंजी के मुख्य घटक कौन से हैं? आपका ऑप्शन देखिए, ज्ञान है, कौशल है और अनुभव या इनमें से सभी। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी मानव पूंजी के जो मुख्य घटक हैं वह ज्ञान भी है, कौशल भी है और अनुभव भी है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Karl Marx का जो जन्म है वह जर्मनी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? तो नौ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, हेम्फ्री डेवी। सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? तो हेम्फ्री डेवी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित बांग्लादेशी अर्थशास्त्री है, यानी नोबेल पुरस्कार कौन से बांग्लादेशी अर्थशास्त्री को मिला था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह है, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? यानी यूरोप का जो मरीज है वो हम लोग किसे कहते हैं? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा तुर्की। यानी यूरोप के मरीज किसको कहते हैं हम लोग? तो तुर्की को जो है हम लोग यूरोप का मरीज कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, लिच्छवी गणतंत्र भारत के किस राज्य में अवस्थित है? तो देखिए आपका ऑप्शन है बिहार, राजस्थान, महाराष्ट्र या त्रिपुरा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिहार में जो है स्थित है। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप आया था, यानी भारत देश में अत्यंत यानी विनाशकारी भूकंप कितने ईस्वी में आया था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन विदेशी ब्रांड नहीं है, यानी निम्नलिखित में से कौन जो है वह विदेशी ब्रांड नहीं है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी टाटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि सर्वाधिक वर्षा होती है, यानी सर्वाधिक जो वर्षा होती है वह कहाँ होती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग सोलह पे। देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, ब्राह्मण समाज की स्थापना किसने किया, यानी ब्राह्मण समाज का जो स्थापना है वह किसने किया था। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Raja Ram Mohan Roy, option A right है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, आपको बताना है इस क्वेश्चन में कि सोलहवीं लोकसभा में महिलाओं की जो सदस्य है उसकी संख्या कितनी थी। तो इस क्वेश्चन में क्या पूछा है कि सोलहवीं जो लोकसभा था उसमें महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर अट्ठारह का ए ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, यानी इकसठ, ठीक है, इकसठ जो है महिला सदस्यों की संख्या थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ पचासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने किया, यानी हिंदुस्तान रिव्यू का जो प्रकाशन है वह किसने किया था। तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सच्चिदानंद Sachchidanand Sinha, option D correct है। ठीक है, और आपको एक भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो आप कमेंट जरूर ही कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ था? सोलहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा 2014 में, यानी 2014 ईस्वी में सोलहवीं लोकसभा का चुनाव हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 22 नंबर क्वेश्चन है, नंद नरेगा के अंतर्गत ग्रामीण मजदूरों को साल में कम से कम कितने दिनों के लिए रोजगार देने की व्यवस्था है? यानी नरेगा के अंतर्गत जो ग्रामीण मजदूर हैं को साल भर में यानी एक साल में कम से कम कितने दिनों के लिए रोजगार देने की व्यवस्था है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सौ दिनों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन सा सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है? यानी निम्नलिखित में से कौन जो है सबसे लंबा जो है राष्ट्रीय राजमार्ग है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, राजमार्ग सात। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपानगर प्रसिद्ध है। ठीक है, नेपानगर जो है प्रसिद्ध क्यों है? तो देखिए चीनी के लिए, सीमेंट के लिए, अखबारी कागज के लिए या सूती कपड़ों के लिए। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यानी अखबारी जो कागज के लिए जो है यह प्रसिद्ध है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका 25 है कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? यानी निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा उद्योग है वह जो है कृषि पर आधारित नहीं है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा 25 का, जितने बच्चे ऑप्शन बी दिए हैं वह बिल्कुल ही करेक्ट है, यानी सीमेंट जो है वह कृषि पर आधारित नहीं है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? यानी कागज का जो आविष्कार है वह किसने यानी कौन से देश ने किया था? कागज का आविष्कार कौन से देश ने किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा चीन ने, यानी कागज का आविष्कार जो है चीन ने किया था। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है, यानी भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ पे स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा कलकत्ता, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पटना में गोलघर किस उद्देश्य से बनाया गया था? यानी जो पटना में अभी गोलघर आप देखने गए होंगे तो वहाँ पे आप गोलघर देखे होंगे, यानी पटना में देखे होंगे, तो वह जो किस उद्देश्य से बनाया गया था, यानी इसको क्यों बनाया गया था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी अनाज रखने के लिए बनाया गया था पटना में गोलघर। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा उन्नीस सौ उन्नीस में। आगे बढ़ते हैं, यानी आपसे पूछा है विश्व व्यापार संगठन किस वर्ष स्थापित हुआ, यानी डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुआ था? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं, इनमें कौन सी प्राथमिक ऊर्जा यानी नहीं है, यानी इनमें से जो कौन है वह प्राथमिक ऊर्जा नहीं है। तो देखिए इसमें से जो है यानी विद्युत जो है वह प्राथमिक ऊर्जा नहीं है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष की? यानी जो गांधी जी जो थे वह साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष किए थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1916 में किए थे। आगे बढ़ते हैं, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? यानी जो झारखंड राज्य का गठन है वह कब हुआ था? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, 15 नवंबर 2000, यानी 15 नवंबर में हुआ, 15 तारीख को हुआ था, यानी 15 नवंबर को, और 2000 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि 1977 की लोकसभा चुनाव में किस दल को स्पष्ट बहुमत मिला? यानी 1977 की लोकसभा के चुनाव में किस दल को यानी संपूर्ण जो है बहुमत मिला था, यानी कौन सी पार्टी जीती थी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जनता पार्टी, यानी ऑप्शन बी करेक्ट है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 35 है, लोकतंत्र जनता के जनता के द्वारा शासन है, यह कथन किसका है? लोकतंत्र जनता के जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? तो राइट आंसर हो जाएगा अब्राहिम लिंकन। आगे बढ़ते हैं, पीतल बनाया जाता है, पीतल बनाया जाता है किससे बनाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा तांबा और जस्ता दोनों से, यानी जो पीतल जो है तांबा और जस्ता को मिलाकर बनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? तो सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो सरपंच होता है वह ग्राम कचहरी का प्रधान होता है। आगे बढ़ते हैं, यंग यूरोप का संस्थापक कौन था? यंग यूरोप का संस्थापक कौन था? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट है, मेजनी था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मंदार हिल किस जिले में स्थित है? मंदार हिल किस जिले में स्थित है? तो उनचालीस का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बांका में स्थित है, ठीक है। देखिए 40 नंबर क्वेश्चन है, इनमें कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? यानी निम्नलिखित में से जो कौन है वह प्राकृतिक आपदा नहीं है। तो देखिए आतंकवाद जो है मानव जनित आपदा है, यानी ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इकतालीस पे, भारत में वित्तीय वर्ष होता है, भारत में वित्तीय वर्ष होता है, तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 1 अप्रैल से 31 मार्च तक भारत में वित्तीय वर्ष होता है। देखिए 42 नंबर क्वेश्चन है, वृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण ही पृथ्वी को कहते हैं, यानी वृहद क्षेत्र में जो जल की उपस्थिति के कारण ही हम लोग पृथ्वी को कौन सा ग्रह कहते हैं? तो देखिए इसको हम लोग कहते हैं नीला ग्रह कहते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट है।
देखिए आगे बढ़ते हैं, सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे 2004 होगा, 2005 होगा या 2006 होगा या 2007 होगा। चलिए इसका आंसर आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखिए तो देखते हैं कितने बच्चे जो हैं इस क्वेश्चन का आंसर देते हैं। 43 का आंसर जल्दी से कमेंट में कीजिए। देखिए आगे बढ़ते हैं, वर्तमान में नेपाल की शासन प्रणाली है। तो देखिए वर्तमान समय में नेपाल की जो शासन प्रणाली है वह लोकतंत्र है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, राजनीतिक दलों की मान्यता और उसका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? राजनीतिक दलों की मान्यता और उसका जो चिन्ह होता है वो किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो यह निर्वाचन आयोग के द्वारा प्रदान किया जाता है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 46 है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में देश के सभी नागरिकों को कौन सा मूल अधिकार दिया गया है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 46 का स्वतंत्रता का अधिकार, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है। देखिए आगे बढ़ते हैं, देखिए टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे? तो देखिए यह जो थे मैसूर के शासक थे, ऑप्शन ए करेक्ट है। ठीक है, देखिए आगे बढ़ते हैं, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? देखिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, काफी बार जितने भी क्वेश्चन हम करा रहे हैं बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित नदियों में किसे बिहार का शोक कहा जाता है? यह भी क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है। तो देखिए बिहार का जो शोक है वह कोसी नदी को कहा जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 50 है, सिखों के दसवें और अंतिम गुरु श्री गोविंद सिंह का जन्म बिहार के किस नगर में हुआ था? यानी गुरु गोविंद सिंह का जन्म बिहार के कौन से नगर में हुआ था? तो यह जो था वह पटना में हुए थे, जन्म इनका हुआ था। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, अंकोरवाट के मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया? यानी अंकोरवाट का जो मंदिर है वह किस शासक के द्वारा बनवाया गया था? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा इक्यावन का, जितने भी बच्चे ऑप्शन ए दिए वह बिल्कुल ही सूर्य वर्मन द्वितीय। ठीक है, ऑप्शन इसका ए राइट है। आगे बढ़ते हैं, पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया? पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम कौन से यानी राज्य में यानी कौन से स्टेट में जो है सबसे पहले लागू किया गया था? तो बावन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों राजस्थान में लागू किया गया था। आगे बढ़ते हैं, योजना आयोग को भंग कर कौन सा आयोग बना? यानी योजना आयोग को खत्म करके कौन सा आयोग बना था दोस्तों? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नीति आयोग। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर आपका चौवन है, इनमें कौन जो है बीमारू राज्य है? कौन जो है बीमारू राज्य है दोस्तों? तो बिहार जो है वह बीमारू राज्य है, इस ऑप्शन में ऑप्शन ए करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई? भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर पचपन का बी ऑप्शन करेक्ट है, उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में।
ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा आठ मार्च, ऑप्शन बी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक केंद्र है। यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक केंद्र जो है कौन है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा जादूगोड़ा, ऑप्शन डी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, सुनामी कहाँ आती है? तो देखिए सुनामी जो है समुद्र में आती है, ऑप्शन बी करेक्ट है। देखिए आगे बढ़ते हैं, लोकतंत्र की सफलता निर्भर करती है। लोकतंत्र की सफलता किस पे निर्भर करती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिता पर, ऑप्शन सी करेक्ट है। देखिए साठ नंबर क्वेश्चन है, किसने कहा बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है? यह जो कथन है वह किसने कहा था? यानी बिहार के विकास के बिना भारत का यानी विकास संभव नहीं है, यह कौन से व्यक्ति ने कहा था? तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने यह बात कहा था, ऑप्शन ए करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, बोलीविया में जनसंघर्ष का मुख्य कारण था। तो देखिए किस कारण से जो है वहाँ पे यह जनसंघर्ष जो है किस मुख्य कारण से था? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ए, पानी की कीमत में वृद्धि के कारण। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? यह तो बा-, बहुत बार पूछा गया दोस्तों, इजी इजी क्वेश्चन ही पूछा जाता है। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत का राष्ट्रीय पक्षी जो होता है, इसलिए इसका राइट आंसर मोर होगा, ऑप्शन सी आपको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में है? तो यह जो दोस्तों है वह पटना में है। ठीक है, संजय गांधी जैविक उद्यान जो है किस नगर में है? तो पटना में है। आगे बढ़ते हैं, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा चौसठ का ऑप्शन नंबर बिल्कुल ही ऑप्शन सी करेक्ट है दोस्तों, स्वामी दयानंद सरस्वती। आगे बढ़ते हैं, गुटेनबर्ग का जन्म कहाँ हुआ था? गुटेनबर्ग का जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों? तो सही जवाब हो जाएगा यहाँ पे आपको बताना है गुटेनबर्ग का जन्म कहाँ हुआ था। इसका भी आंसर आप जल्दी से कमेंट में करिए, कुछ क्वेश्चन आपको होमवर्क भी देते हैं, आप लोग कमेंट कीजिए इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, सांप्रदायिक राजनीति आधारित होती है। सांप्रदायिक राजनीति आधारित होती है किस पे? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों धर्म पे, ऑप्शन ए करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग जो है वह कृषि पर आधारित नहीं है? तो सीमेंट जो है वह कृषि पर आधारित नहीं है। आगे बढ़ते हैं, वाट एंड पीस, देखिए वार एंड पीस होगा, टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक है, यहाँ पे होगा वार एंड पीस किसकी रचना है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा Leo Tolstoy, option B correct है।
आगे बढ़ते चावल है, यानी चावल क्या है दोस्तों? तो चावल जो है खरीफ फसल है, ऑप्शन ए करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित नहीं किया जाता है? नई आर्थिक नीति में किसलिए सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नियंत्रित अर्थव्यवस्था, ऑप्शन ए करेक्ट है। देखिए आगे बढ़ते हैं, सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो देखिए सौर ऊर्जा जो है निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो यह नवीकरणीय संसाधन है, ऑप्शन बी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, बिहार में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस जिला में होता है? बिहार में जो नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट में होता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा बहत्तर का बी ऑप्शन करेक्ट है, रोहतास। आगे बढ़ते हैं, Tata iron and steel company की स्थापना की गई, यानी टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा उन्नीस सौ सात में, ऑप्शन बी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, किसने कहा संसाधन होते नहीं बनते हैं? तो यह जो था जिम्मरमैन ने कहा था, ऑप्शन ए करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, इनमें कौन सा संस्थागत वित्त का साधन है? तो देखिए व्यवसायिक जो बैंक है यानी वह बिल्कुल ही राइट आंसर है, पचहत्तर का सी ऑप्शन करेक्ट है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन सी करेक्ट है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में डिफिकल्ट है, आपको लग रहा है डाउट है, तो आप कमेंट जरूर ही कीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका सतहत्तर है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की यात्रा शुरू हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन का यात्रा शुरू हुआ था, तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ तीस में हुआ था, दांडी से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में किसको प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसको प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है? तो कृषि को, यानी कृषि क्षेत्र को हम लोग प्राथमिक क्षेत्र कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण कौन सा नहीं है? प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे विद्युत जो है वह नहीं है, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आज का अंतिम प्रश्न होगा ये वाला, यानी अस्सी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए क्वेश्चन है, संसार का यानी संचार का सबसे लोकप्रिय साधन क्या है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, यानी बहुत बच्चे कंफ्यूज करते हैं कि सर्वाधिक यहाँ पे ऑप्शन ए होगा या ऑप्शन बी होगा। तो दोस्तों याद रखिएगा यहाँ पे ऑप्शन बी जो है करेक्ट हो जाएगा, मोबाइल, ठीक है। आप लोग जो इसका आंसर भी कमेंट कर सकते हैं अगर आपको कोई भी डिफिकल्टी लग रहा है तो, ठीक है। तो दोस्तों देखिए इसमें अस्सी क्वेश्चन आपको बताए हैं, तो देखिए हम चाहते हैं तो इस वीडियो को यानी एक बार न देके आपको जो है बीच बीच में बीस बीस क्वेश्चन कराते हैं, पर एक वीडियो आपको दे दिए, इसमें अस्सी क्वेश्चन है आपके बोर्ड में। इस वीडियो से आपको बता दे रहे हैं हम तीस क्वेश्चन जो है आपके बोर्ड में आने वाले हैं सोशल साइंस के। हम आपको जितना दे रहे हैं ऑब्जेक्टिव आपको बस कंप्लीट करना है और सब्जेक्टिव का भी टेंशन नहीं लेना है। आपको हम एक वीडियो देंगे उसमें सब सो, सोशल साइंस का जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। सभी सब्जेक्ट का ऐसे ही मिलते रहेगा, लाइव भी आपका जो है ना टेस्ट लिया जाएगा।
पर आपको यह वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो या कैसा लगा आपको कमेंट करना है कि आज का जो 80 क्वेश्चन आपको हम बताए हैं, आज का वीडियो आपको कैसा लगा है। अच्छा लगा तो अच्छा लिखिए, अच्छा लगा तो गुड लिखिएगा, और आपको ख़राब लगा होगा तो बैड लिखिएगा। जो भी मन करे आपको अच्छा भी वीडियो लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही वीडियो आपको हमेशा मिलता रहेगा। आपको बस बेल आइकन को जो ना ऑल पे क्लिक कर लेना है। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।